हेलो फ्रेंड्स बेलकम बेक तो मैं यूटूब चैनल दिया और बाती हमें आप आगे देखेंगे कि संध्या के क्लासमेर्स घर आ जाते हैं इधर सूरज देखे परिशान हो जाता है तो कुछ ना जवाब देकर मां से चला जाता है फिर चतुरी आती है कि उनको सब समझाती ह और ये बात वो सूरज को बता रही है कि कैसे संध्या के क्लासमेर्स को उसने सारी बाते समझाई है कि वो सूरज सा को गलत समझ रही थी कि वो बता रही है कि चतुरी कह रही है कि संध्या जी के घर वालों को उसका पढ़ना बिलकुल अच्छा नहीं लगता जिसमें सूरज सा उसकी मदद कर रहे हैं घरवालों से छुपाकर संधिया जी को पढ़ा रहे हैं संudया भाबी सा पढ़ना चाहती थी है सूरत सा उनको पढ़ा रहे हैं हमाय सूरत सा बहुत अच्छے हैं यह बात चतुरी सूरत जी को बता देती है इधर सूरत यह सूच के खोश हो जाते हैं और फिर कुछ नहीं बोलते हैं इधर संधिया के फ्रेंड्स घर आ जाते हैं और चतुरी उनको आई विवाग के लोग बताते हैं इधर मीना कान लगाय हुए सुन रही है इधर भाबो बहुत परिशान है इधर आप देखेंगे मीना ध्यान से स यह इसा है और मार्केट के पास भी है तो यह फिर वो कहती है कि इंदोर नखुर थे नहीं सकते हैं वो सब नकली हैर तो संधिया की दोस तो से ले लेती है, उसके हाथ के कड़े और चेक करती है, और फिर आप देखेंगे, भाबो वो हाथ के कड़े निकाल कर दे देते हैं, इधर मीना परिशान होती है, कहती है, यह नकली है, चतुरी सब देख रही है, इधर एमडी जो है, सब गहने चेक करने लगती है और भाबो को बहुत परिशान कर रही है फिर आप देखेंगे कि भाबो का PNT फोन बचता है और भाबो उचकर फोन कॉल देखने जाती है संध्याने भाबो को कॉल किया है ये पूछने के लिए कि उसके घर रूम का पंका चल नहीं रहा था पंके वाले को ले आ है तो बाबो उसको डाट के बुलाती है कि बाजार गूमने लगी है घर आ जा इधर एमली देखती है कि वो अपनी बहु से कैसे बात कर रही है तो वो डाटती है कि ये आप बहु से अपनी कैसे बात करती है ये कोई तरी कि आप अपनी बहु से ऐसे नहीं बात कर सकती है आप अपनी बेटी के बारे में सोची है आपकी भी तो बेटी है आपकी बहु भी किसी के घर की बेटी है और इम्री भावो को बहुत सुनाती है फिर आप आगे देखेंगे कि भावो बहुत परिशान है और कुछ नहीं बोलत भावो कहती है हाँ हाँ रहने दे मैं जानती हूं तुझे फिर मीना कुछ नहीं बोलती है मीना कहती है सौरी भावो मुझे माफ कर दो और भावो कहती है कि कल की छोरी और मेरे साथ ऐसा बताव कर दी है बड़ों से बात करने की तमीज नहीं है फिर आगे देखेंगे कि वो ल बाज दे देती है और संध्या अंदर आती है तो संध्या कहती है भावो मुझे माफ कर दीजे उन्हों लोगोंने क्या कहा तो फिर मीना कहती है कि संध्या जिठानी जी आप क्यों माफी माग रही है इसमें आपके क्या गलती है वो तो आयकार भिवाग के लोग थे और भावो देख रही है कुछ नहीं बोल पा रही है संद्या सोच कर चली जाती है संद्या सोचती है बाबो ने पढ़ाई को लेकर तो कुछ भी नहीं कहा आखिर ऐसी क्या बात हो गई है सोचती रहती है फिर आगी देखेंगे कि संद्या सोच रही है बाबो ने पढ़ाई को लेकर तो क चतुरी कहती है कि मुझे सब कुछ पता चल गया है और सूरत सा के लिए मेरी दिल में जज़त और भी बढ़ गई है संधिया ये सोचकर चुपो जाती है और कुछ नहीं बोलती है फिर वो ये सब सोचती है भावों के साथ कितना बुरा बताफ किया चतुरी से पूछने के बा मेरी मा है और तुम लोग मेरी मा से इस तरह से बात कर रहे थे तुम लोग जाओ अपना एंजॉय करो मुझे बात मत करो मुझे तुम लोगों से बात नहीं करनी है इतने में उसके दोस्त लोग कहते हैं कि संधिया तुम मुझे माफ कर दो मुझे गलती हो गई है आगे से मै कभी ऐसा नहीं करूंगी, मुझे मौका मिला तो मैं तुम्हारी सास से माफी भी मागूँगी, हमें माफ कर दो और हमसे बोलो, प्लीज हमसे ना बोलो, गुसा मत हो, प्लीज संध्या, सौरी संध्या फिर संध्या उनकी बात मान जाती है और फिर आप आगे देखेंगे कि इस सब खुश हो जाते हैं और संधिया उनके साथ बोलने लगती है फिर आप आगे देखेंगे इस सब लोग कहते हैं कि संधिया मुझसे गलती हो संधिया कहती है तुम्हें अपनी पच्टावा गलती का तुझलों ठीक है फिर क्लास का एक लड़का कहता है कि हो सकता है तुम्हां इस सास को आज ही सच पता चल जाए और संध्या सोचने रहे